जावन का पैलिस था और उसके नीचे से चारों तरफ से गुफाओं का नेटवर्क था व्हाँ हनुआन जी का वानर के रूप में ही व्हडन है मनिष्य के रूप में नहीं है कलिश्यर हैस्टे के उपर अंजी में centrally मौझूद है उसक्ता विमान का तो कोई प्रूफ कोई शबूत नहीं है अनुआन की जब पूष्य बाद करके लगणा में आगया तो करते हैं के जमीन में जो है वो लालोग ही के अ कि अ आर निधिए पीछले एपिसोड में हमने आपको पंचवटी के पूरा तात्रिक साक्षे दिखाए साथ ही दिखाया रामायन काल का समसे वैज्ञानिक प्रमाण राम सेथी हमने आपको DNA मैपिंग के जरिये रामायन काल की जनजातियों के साक्षे भी दिखाए और बताया कि वानर बंदर नहीं बलकि एक इंसानी प्रजाती थी अब आगे आज से करीब 7000 साल पहले राम सेतु से वानर सेना लंका पहुँची थी दूरी यही कोई 35 किलो मीटर के करीब की थी तिथी की गणना के हिसाब से करीब करीब एक दिन का वक्त लग गया था श्री लंका की सरहत तक पहुचने में वहां का जो पहला सबसे उचाई का पड़ाव था वो था सुवेलू परवत वहां से जो सामने देखा वो एक अभूत पूर विद्रिश्य था सोने की लंका स्वर्ग जैसी सुन्दर लंका वालमी की रामायन के अनुसार विश्व कर्मा ने स्वयम लंका नगरी का निर्माण किया था चारों ओर से समुद्र से घिरे होने के कारण ये बाहरी आक्रमन से सुरक्षित थी पौराणिक तोर पर लंका को धन के राजा कुबेर की नगरी माना गया जिनके सोतेले भाई रावण में उनसे सत्ता हडप ली थी एक तो कुबेर का अकूत धन उपर से रावण जैसा कुशल व्यापारी लंका की सम्रिद्धी अद्भुत थी लंका बिल्कूल संपूर नगरियों से अलगी है भिन्न है स्वानमाई है स्वान से रत्नों से विभूसित है रामायन को इतिहास के रूप में स्वीकार कर इसका प्रचार सबसे पहले वर्तमान के श्रीलंका नहीं शुरू किया वहां की सरकार ने तो पैरटन के नाम पर रावन का शरीर पाए जाने का दावा भी कर दिया हालकि श्रीलंका सरकार द्वारा पेश किये गए पुरातात्विक प्रमाणों को बैज्यानिक नहीं मानते हैं वालमी की रमायन में इस बात के बहुत ग्राफिक डिटेल है कि जब रावन का बद हो जाता है तो उसके दास अंसकार के गया तो उसकी मामी होने का कोई मतलब नहीं है हालकि कुछ लोग सवाल उठाते हैं लेकिन इस बात को लेकर कोई संशय नहीं कि आज का श्री लंका ही त्रेता युग की लंका थी श्री लंका में नुवारा इलिया नाम की एक जगए है जहाँ बेहद मनोरम घाटियों के बीच एक पाटिका है इसे अशोक पाटिका कहा जाता है वो लेवल भी नहीं हो सकता तो मैने उसमें बड़े ध्यान से ये देखा कि उसमें कुछ बहुत नीचे बहुत नीचे भी जमीन है लेवल हैं तो हो सक्टर कि उस एरिया में कभी लोगर लेवल के 7000 साल पहले बाटिका बज़ारा रही होगी श्रिलंका के पुरातत्व विभाग का दावा है कि अशोक वाटिका मंदिर में स्थापित भगवान राम और माता सीता की ये मूर्तियां 5000 साल से भी ज्यादा पुरानी है जो इस बात की साक्षी है कि श्रिलंका का भारत से पुराना नाता है नुवारा इलिया के साथ सीता इलिया नाम की जगे पर भी रामाएन काल की कई प्रमाण होने का दावा है ये बूमी वोज बूमी है पुन्य बूमी है जहां सीता माता जी ने बनवास के समय पर रावन की कैद में अपने समय को गुजारा स्थानेक लोग जो जहां पर थे उनका बिश्वाश है इस जगा के उपर के सीता माता जी इतने समय तक प्रभू रामचंदर जी की आँखों प्रभू रामचंदर की जाद में अपनी आँखों में इतने आशू बहाएं हैं इस जगा का पानी भी खारा हो गया है कहते हैं अद्भुट जलाशेयों और घने हरे जंगलों से घिरे अशोक वाटिका के पास ही पहाडू पर कहीं लंकेश्वर रावण का प्रसिद्ध बागी चाथा इसे मा सीता की खोज में लंका पहुँचे हनुमान ने उजार दिया था अर्थात जब राक्षस लोग उनकी पूँच पे कपड़ा बांध रहे थे तब माहा कपी हनुमान व्यवर्धत बहुत बढ़ गए और बहुत बढ़ गए अर्थात पूँच भी बढ़ी होगी तो वालमी की रामायन में जो वर्णन है उसी की अनुसार तुलसीदास जी का वर्णन प्राप्त होता है वान अरों को अपनी पूँच से बड़ी ममता होती है वही उनका अभूशन है अतो इसकी पूँच जला दी जाए रावण ने जब सबक सिखानी के लिए हनुमान जी की पूँच में आग लगाई तो उन्होंने सोने की लंका में आग लगा दी थी वालमी की रामाईन के अनुसार हनुमान जी ने आग लगाकर रावण को बड़ी ख्षती पहुँचाई थी आज भी लंका में जले हुए पत्थरों और लाल जमीन के अवशेश मिलते हैं भक्त इसे लंका देहन से जोडते हैं लेकिन विज्ञान की थियोरी कुछ और कहती है कुछ लोग ऐसा है वो भगवान हनुमान की जब पूच्बान करके लंका में आग लगा तो वो कहते हैं कि जमीन भी जो है वो लाल हो गई वो लाल निम वो लेक्टराइट है विज्ञान और पुराण में एक बात को लेकर मतभेध है और वो है पुश्पक विमान कहते हैं कि जब रावण ने हुबेव से लंका चीनी थी तो साथ में पुश्पक विमान भी चीन लिया था हालकि इस विमान के बरतमान में कोई प्रमाण नहीं मिलते हैं हालकि यहां हम इसके पक्ष और विरोध में तर्क आपके सामने रखते हैं अगर वालमी की रामाइन की रजना के काल पर बहस भी हो तब भी रामचरित मानस में भी पुश्पक का ब्यॉरा है और ये भी लगभग 400 साल पहले की बात है यानि मॉडन विमान के जनक राइट बंधूं के आविश्कार से कम से कम 200 साल पहले पुश्पक विमान का जिस तरह से वरणन किया गया है वो किसी राक्षस या जीव के रूप में नहीं है बलकि उपकरण के तौर पर गुष्पक विमान का तो कोई प्रूफ कोई सबूत नहीं है लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि प्राचिन भारत में विज्ञान का प्रचारा नहीं हुआ था कि विज्ञान डिवेलप नहीं हुआ था, ऐसा नहीं है, हमारे कई टेक्स हैं, जिसका हमने कुछ अनलिसी नहीं किया है। संस्कृत का अंग्रेजी में अनुवाद करने से, क्योंकि अंग्रेजी विदेशी भाषा है, बहुत मूल भावना में कमी आही जाती है। यह किसी का दोश नहीं है, यह भाषा का ही वैशम में इतना है। और यदि उसका हिंदी में किया जाए, तो अंग्रेजी विदेशी भाषा है, हिंदी अपने देश की है, तो और मूल भावना में कमी आती है। तो यह स्वाभाविक है कि सीधा अनुवाद करने में जो भावना रहेगी, वो संस्क्रित से अंग्रेजी और अंग्रेजी से हिंदी अनुवाद करने में बहुत कम हो जाएगी। और केवल विमान का वरणन नहीं है, बलकि हेली पैड यानि विमान तल का भी जिक्र है। कहा गया कि रावन माता सीधा का हरण करके अपने पुश्पक विमान से लंका पहुँचा। यहाँ आपको श्रिलंका की मान्यताएं बताते हैं। वहाँ कहा जाता है कि वो सबसे पहले पहुचा था विरिगन टोटा। विरिगन टोटा का सिहली भाषा में मतलब है विमान तल। कहते हैं रावन के पाँच विमान तल में से एक था विरिगन टोटा। सिहली भाषा में विमान को दंडु मोरना यानी उड़ता मोर कहते हैं वालमी की रामायन में भी लंकेश्वर के विमान को एक बड़े मोर जैसा बताया गया है कहते हैं रावण अपनी राजधानी लंकापूर में पहुचने के लिए विरिगन टोटा विमान तल पर उतरता था कुछी दूरी पर था रावण की पत्नी मंदोदरी का महल रावण की पत्नी मंदोदरी भारत के मंदोर की रहने वाली थी वर्थमान में मंदोर राजस्थान के जोधपूर के पास एक छोटा सा गाउं है कहते हैं सालों पहले यहीं पर मंदोदरी के पिता मयासुर राज करते थे रावण से शादी के बाद मंदोदरी को तीन पुत्र मेगनाग, अक्षय कुमार और अतिक्य हुए सभी लंका में बस गया, श्री लंका में ऐसी मानेता है कि अशोप वाटिका ले जाने से पहले सीता जी को मंदोदरी के इसी महल में रखा गया था मंदोदरी के महल में सीता जी को कुछ दिन रखने के बाद रावण उन्हें रत में बिठा कर अशोप वाटिका ले गया चलिए हम अपनी कहानी की ओर लोटते हैं वालमीकी रामाइण के युद्ध कांड में ये लिखा है कि किस तरीके से वानरों और असूर सेना के बीच घोर युद्ध हुआ था उस युद्ध के बहुत सीमित प्रमाण है लेकिन एक प्रकरण जिसके सपष्ट सुबूत आज भी उपलब्ध है वो है जब मेघनाद के वार से लक्षमन घायल हुए थे तब हनुमान जी का संजीवनी बूटी ले कराना बेहोश लक्षमन के उपचार के लिए वैद्य ने संजीवनी बूटी लाने को कहा बताया गया कि हिमाले के कैलाश परवत और रिशब परवत के बीट स्थित औशधिये परवत पर संजीवनी विशल्य करणी और सुवर्ण करणी औशधियां मिलती है संजीवनी कृष्ण पक्ष में 15 दिन अलग तरह की महकती है और सुक्ल पक्ष में अलग तरह का पुष्प देती है वो आज भी आपको मालूम होना चाहिए जो उत्त्राखंड का गलेशियर है कैलास मांसरोबर है वो और बद्री नाथ के उपर में गलेशियर है उसके उपर संजीव में आज भी मौझूद है जो कि हमारे रिसर्च स्कालर जो आयरुवेद के वहां तक नहीं पहुच पा रहे हैं वालमी की रामायण के अनुसार हनुमान को एक पहाड से दूसरे पहाड पर जाने में महारत हासिल थी वो लंबी लंबी छलांग लगा कर तेजी से परवतों को पार कर सकते थे हालंकि तुलसी दास ने रामचरित मानस में लिखा है कि हनुमान हवा से भी तेज उड़ सकते थी और वो उड़ कर संजीवनी बूटी लाने गए थे डानासोर यूग में हम देखते हैं कि कुछ डानासोर भी उड़ने की शक्ती भी रखते थे हैं उनके फॉसिल भी हमको मिलते हैं लेकिन ऐसा कोई फॉसिल नहीं मिला है कि कोई मैश्य और वो उड़ने की च्छमता रखता हो वालमीकी रामायण में हनुमान जी के आकाश मार्ग से लंका जाने का वणन है तो तो पक्षी ही रहेंगे क्योंकि इस मनुश्य और वारनर तो ऊड़ नहीं सकते तो मनुश्य हैं वारनर हैं पक्षी हैं जब वालमीकी ने स्वयम उन्हें कपी और महाण कपी कहा है तो वालमी की रामायन को प्रमाण मानने वाले सनातन धर्माव लंबियों के लिए तो कपी ही है संजीवनी बूटी को लेकर भी कई शोध किये गए रामायन में इस बूटी का विस्तृत वर्णन नहीं किया गया है पर जीवन दायक बूटी के तोर पर कई पौधू की पहचान हुई है सेलाजिनेला ब्रायॉप्टेरिस, डेंड्रोबियम, प्लिकेटाइल और क्रेसा क्रेटिका नाम के पौधू में संजीवनी वाले गुण पाये जाते हैं पर अभी भी पक्के तोर पर किसी एक बूटी की पहचान संजीवनी के तोर पर नहीं की गई है अगस 2016 में ततकालीन उत्तराखंड सरकार ने संजीवनी बूटी की खोज के लिए बाकाइदा पैसे आवंटित किये कहा जाता है कि हिमाले के ओशदी परवत पर पहुँचने के बाद हनुमान संजीवनी विशल्य करणी और सुवर्ण करणी बूटी को पहचान नहीं पाए सोनो ने परवत के एक छोटे से खंड को ही लेकर वापस लंका की ओर जाने का निरने किया रास्ते में अयोध्या के पास इसी जगे पर भरत से उनकी मुलाकात हुए कुसल राम सी अलखन की पूछत भरत कुमार आज भी अयोध्या में भरत और हनुमान के मिलन की बात कही जाती है लंका पहुचने के बाद वैद्य ने संजीवनी बूटी से लक्षमन का इलाज किया इन जड़ी बूटियों के शक्ती इतनी तेज थी कि वो चंद पलों में ही स्वस्त हो गए ये बात वरतमान की दुनिया में विश्वास करने योग ये नहीं लगती कि कोई परवत उठा कर इतनी दूरी तक जा सकता है पर आश्चर ये जनक तरीके से इसके प्रमान भी मिलते हैं कहते हैं जब हनुमान जी परवत उठा कर लंका जा रहे थे तो पहार के हिस्से कई जगों पर गिरे आज भी श्री लंका की सामान्य वनस्पती से अलग कच्ठिवू, दोलुकांडा, तललडी, उनावातुना और रिती गाला में औशिधिये बूटियां मिलती कुलंबो से करीब देड़ सो किलोमीटर उत्तर में एक पहार है जो चारों ओर समुद्र से लिएरा वो परवत देखते ही किसी दूसरी जगे का लगता है उस पहार की मिट्टी को श्री लंका के बाकी इलाकों की मिट्टी से मिलाने की कोशिश की गई पर उसके गुण बिलकुल अलग दे ताजा रिसर्च में सामने आया है कि इन पहारियों का संबंध हिमाले से जुड़ा हुआ है कुछ साक्षे हमें वहां की बहुगॉलिक इस्तिती से जरूर मिते हैं जैसे रमायन के अंदर ये वर्णन है कि हनमायन संजीवनी बूटी के लिए हिमाले परवत का एक हिस्सा उठा के लाते हैं तो अगर हम जोग्रेफिकल पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं स्वाइल के बेसिस पर देखते हैं तो जो शित्र श्री लंका है श्री लंका में आज भी एक ऐसे पहड का अस्तित्तु मिलता है जिसकी स्वाइल जिसके जो फॉर्मीशन है वो फॉर्मीशन हमें हिमाले से मिलता वा रगता है जो कि उस एरिये में हुटना उसकी यूनिकनेस से वह अपने आपमे एक प्रश्न है जिसे आप उस से assimilate कर सकते नाभी पर ब्रमास्त्र से वार किया तो रावण वही भेर हो गया वालमी की रामायण में जिक्र मिलता है कि जनकपुर यात्रा के दौरान विश्वामित्र ने और वनवास यात्रा के दौरान अगस्ति मुनी ने राम को अस्त्रिशस्त्र दिये थे खास बात ये है कि पूरे रामायन में इन सभी अस्त्र शस्त्र के प्रयोग का सठीक वरणन मिलता है वाल्मी की रमायन में अगस्ते मुनी की अगनी शाला है, आश्टरम नहीं, वो अगनी शाला में हथियार बनाते थे और वो बहुत गाडेड रहते थे, और वो बहुत गाड़ी ती तो वो अंदर गए तो अगस्ते मुनी ने अपनी अगनी शाला में बनाये हुए अधूत अथियार उनों ने दिये और जो अमोगवान उनों ने दिया उसी से राम ने रावन का पत किया रावन की मौत का समय और खोगोलिये स्थितियों का वरणन रामायन में नहीं मिलता लेकिन कई सेनापतियों के बीच चले युद्ध और दिनों की गणना के आधार पर ये कहा जा सकता है कि रावन का पत चार या पाँच दिसंबर पाँच हजार चेहतर इसापूर्थ में हुआ होगा जो रेफ्रेंस दिये गए हैं तो वो उससे ये निकाला जाता है कि कौन सा प्लैनेट किस राशी में था और ये कॉम्बिनेशन इतने प्लैनेट्स के कब हुए तो ये बैकवर्ड कैलकुलेशन करके फिर सौफ्वेर यूज़ करके उसको स्काई व्यू को रेप्रिद्यूस किया गया और वो प्रिसाइसली इस टाइम और दिन पर आते हैं वालमी की रामायन के अनुसार रावण की मौत के बाद भाई विभीशन ने राम के आदेश पर विधी पूर्वक उसका दाह संसकार किया इसके बाद श्री राम ने विभीशन को लंका का राजा घूशित किया मर्यादा पुरुश उत्तम राम के चरित्र का ये वरणन इस बात को साबित करता है कि उनका धे युद्ध के जरिये विनाश नहीं बलकि मानव कल्यान हे तो युद्ध था उन्होंने रावन वद से मा सीदा को मुक्त करा लिया पर लंका को विनाश के गर्थ में नहीं छोड़ा राम बिलकुल एतिहासिक पुरुश रहे हैं और एतिहासिक पुरुश रहे हैं क्योंकि जितने बड़े पॉपुलेशन के बीच में राम के प्रती श्रद्धा है कि भारत भी नहीं भारत से बाहर जावा सुमात्रा से लेकर अन्य जगों पर भी इनकी मानिता है और लोगों को श्रद्धा है श्री राम विश्नु का अवतार माने गए पर साथ ही वो धरती पर राज करने वाले सबसे महान राजा थे जो आज की पीड़ी के लिए भी उतने ही प्रासंगिक है जो भगवान है वो हमारे पूर्वस्त है उनका खून हमारे रगों में दौड़ता है मैं मानता हूँ और मुझे ये बात बहुत इंस्पाइर करती है लेकिन क्या मैं इसको पुरूव कर सकता हूं नहीं लेकिन मैं किसी के ऊपर थोटनी कोशित थोड़ी कर रहा हूँ बस मै आज कल हमारे जो दशा है हमारे देश को हमें शर्म आनी चीए कि ऐसे हमारे पूर्वस्त है और आज हम लोग क्या कर लेकि कहते हैं हनुमान जी के अशोक वाटेका तक पहुँच जाने के बाद रावन ने सीता को महां से निकाल कर दूसरी जगे पर छिपा दिया था उसकी मौत के बाद माता सीता को रावन गोदा के इस्त्री पुरा से मुक्त कराया गया श्रिलंका में आज भी ये जगें इसी नाम से हैं विभीशन को राजा के रूप में पूजा जाता है तो राम सीता के अनेकों चित्र और प्रतिमाएं भी है बिभीशन से राम मिले तो गले लग करके मिले और बाहु इतनी लम्बी करके उनसे मिले और मिलने के बाद कहा बंदू तुम कैसे वहां रहते हो तो उसने अपना बिभीशन दिया सब कुछ वो बड़ा विस्तार है राम ने तुरंत ही वालू को लेकर के तिलक कर दिया लंक श्री राम के वनवास को अब 14 साल पूरे हो गए यानि अयोध्या लोटने की बेला आ चली थी वरणन मिलता है कि रावन के पुश्पक विमान से आसमान के रास्ते ही सभी अयोध्या की ओर लोटे थे तारीखों का मेल कराने से इतना समझ में आता है कि किसी ऐसे वाहन का प्रयोग किया गया था जिससे अयोध्या लोटने में न के बराबर समय लगा श्री राम जनजन की आस्था में विराजबान है और उनसे जुड़े साक्ष्य हजारों किलोमीटर के दाइरे में फैले हैं जिने हम समेटने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन क्या आप जानते हैं कि राजा बनने के बाद श्री राम के राजबाट का क्या हुआ कितने सालों तक उन्होंने सत्ता समभाली राम लक्ष्मन भरत श्रत्रवन के बच्चों ने कब और कहा राजबाट समभाला जुद में रावन का समूर नास हुआ नास होने के बाद में उनको सीता वापस मिली सीता की परिच्छा लिया गया और सीता को साथ ले करके फिर और अजद्ध्यालोड करके और उन्होंने राज किया 14 साल के बाद एक बाद फिर से अयोध्या में खुशियों का सूरज हुआ राम राजजी की स्थापना हुई हर तरफ जश्न का महौल था खुशियां ही खुशियां थी अयोध्या की जन्ता में सबसे ज्यादा लोप्रियर राम अयोध्या के महराज बने और सीता महराणी तस बर्स रहापनाडी तस बर्स चृतांशय राम उराज़ंपासिट्वावर कम प्रयासति और इसे 11 बर्स राज़ंदे जितने भी धार्मी कनुस्ठां ते सपिय अस्थापना हुई और जितने भी पाप अचारी आख्या चारी हुई साब का बिनास हुआ इतने सालों से श्री राम के अनुज भरत अयोध्या में सत्ता तो संभाल रहे थे लेकिन श्री राम के खड़ाओं को सिंहासन पर रख कर सांकेतिक सत्ता श्री राम की ही थी भरत और पूरी प्रजा श्री राम के लोटने का व्याकुल होकर प्रतीक्षा कर रहे वालमी की रामायन के अनुसार राम अपने पचीसमे जन दिन के दिन वनवास पर गए थे और उन्चालीसमे जन दिन से पहले वापस लोटे 39, 49 वर्ष की उमर थी, 25 साल की उमर में वो वनवास गए वापस आए तो अयोध्या की राजा बने लगबग 10 वर्ष तक उन्हों ने सीता के साथ बहुत अच्छा अयोध्या का राज्य चलाया यहाँ परमपराओं के आएने से भी राम कथा देखने की आवश्यक्ता है आज हम हर वर्ष विजय दश्मी का उत्सव बनाते हैं जो रावण पर राम के विजय का उत्सव है अभी तक के शोध के आधार पर अयोध्या लोटने की पकीति थी मालूम नहीं लेकिन लंका से लोटते हुए चंद पड़ावू का वर्णन है भीशण युद्ध के बार श्री राम की सेना ने लंका में वंथरा मुलई नाम के स्थान पर एक दिन विश्राम किया लंका में स्थिती बहाल करने और विभीशन की ताजपोशी के लिए भी श्री राम लंका में ही रुके ब्राम्वन हत्या के दोश से मुक्ति के लिए कुलंबो से 80 किलोमीटर दूर मुन्नेश्वरम में उन्होंने पूजा थी कहा जाता है कि श्री राम पुश्पक विमान से लोटे थे और रास्ते में कई पड़ाव पर रुके भी थे कई रिशियों के आश्रम से होते हुए वो आखर में श्रिंगवेरपुर में भारदवाज आश्रम पहुँचे यहां से हनुमान जी को संदेश के साथ अयोध्या भेजा और चार दिन बाद स्वयम अयोध्या पहुचे पर द्वाज आश्रम गए अपने रिशी को प्रणाम किया और उनका धनवाद किया कि आपने मुझे जिस तरह का उप्तेश दिया उसका मैंने 14 साल तक वन में उसी तरह से नर्वाहन किया उसमें कोई तोटी हो तो गुर्देव मुझे बताए जिस दिन राम वापस लोटे उस दिन पूरे अयोध्या में दीपक जलाकर उनका स्वागत किया गया आज के दौर में मानेता है कि उस रोज अमावस की रात है इसलिए दिये जलाकर रास्ता दिखाया गया और खुशिया मनाई गई आज भी उसी की याद में हर साल दिपावली का त्योहार मनाया जाता है जब राम आयोध्या में प्रिवेश कर रहे थे चतुरदसी थी उस समय चतुरदसी के लिए एक दीव चलाते हैं जब रात्री को पहुँच गए तो उसी सकाल में क्या होता है कि अमावश्या प्रिवेश कर गई अमावश्या की रात दिन से लेकर के उत्सायत हुए लोगों लोगोंने पक्वान बांटना सुरुकि फिर अमावश्या की रात्री में बहुत बड़ा पूजन किया क्योंकि सीता साक्षात लक्ष्मी है सीता जो है लक्ष्मी पुत्री है लक्ष्मी है इसलिए उस दिन गणपती और लक्ष्मी का पूजन भी शुरू हो गया यह राम के आगमन पर ही लक्ष्मी गणेश का पू वालमी की रामायन के अनुसार राम राज्य की स्थापना के साथ ही वालमी की ने भी राम के जीवन पर आधारित रामायन की रचना शुरू कर दी थी श्री राम ने एक ऐसे कल्यानकारी राज्य का उदहरन प्रस्तुत किया जो आज भी आदर्श है राम राज्य आज भी उस राज्य का पर्यायवाची है जहां जन्ता की खुशी और भलाई के लिए राजा राज करता है वालमी की लिखते हैं कि राम ने कई अश्वमेध यग्य किये और विशाल धन संपदा दान में दिया इस प्रकार राम ने करीब 11 साल तक राज किया राम राज्य के 11 साल की बात है जब माता सीता को लेकर राज्य में काना फूसी सी शुरू हो गए यह आम धारणा है कि लंका से लोटने के फौरण बाद ऐसा हुआ लेकिन दरसल यह श्रीराम के शासन के 10 साल के बाद की बात है तब पती धर्म से उपर राज धर्म को रखते हुए श्रीराम ने लक्षमन जी को आदेश दिये कि वो माता सीता को वालमी की आश्रम में छोड़ाए राम की आग्या पाकर लक्षमन दुखी मन से सीता को लेकर वालमी की आश्रम की ओर चल दिये शोध में सामने आया है कि वालमी की आश्रम चित्रकूट में था वनवासकाल के दौरान राम, सीता और लक्ष्मन यहां पहले भी जा चुके थे श्री राम इस आश्रम से अच्छी तरह से परचित थे इसलिए उन्होंने सीता को वहां भेजा वालमी की आश्रम में लवकुष का जन्म हुआ समय तेजी से बीटने लगा सीता त्याग के बाद राम अयुध्या में सन्यासियों सा जीवन जीने लगे वो राज्य की हर आवशक्ता का ध्यान रखते थे लेकिन स्वयम से उनका मन उचट चुका था उधर वालमी की आश्रम में लवकुष की शिक्षा दीक्षा शुरू हुई रामायन के अध्यायों को वालमीकी ने दोनों को मोँजबानी याद करा दिया लव और कुष रामायन का पाठ नगर नगर जाकर करने लगे उनकी ख्याती आयोध्या तक पहुँची श्री राम से कैसे उनकी भेट हुई पूरा उलेख इसका मिलता है कैसे माता सीता धर्ती में समा गई हालकि इसके कोई प्रमान नहीं है और सबका अपना अलग-अलग आकलन है कि धर्ती में समाने का अर्थ क्या रहा हुगा श्री राम अपने बेटों को अपने साथ राजबहल लेकर अयोध्या पर कुछ दिन शासन करने के बाद उन्होंने इक्षवाकू वंच को पूरे भारत में स्थापित करने के लिए अपने और अपने भाईयों के बेटों को राजबाट सौपने की प्रक्रिया शुरू की शोध में सामने आया है कि राम को जहां दो बेटे लव और कुछ थे भारत के भी दो बेटे थे इनका नाम तक्ष और पुशकल था लक्षमन के भी दो बेटे थे उनका नाम चंद्रकेतु और अंगद था सबसे छोटे भाई शत्रूगने के भी दो बेटे थे जिनका नाम सुभाहू और शत्रूगहाती था क्योंकि राम राजच वन गया था ये राम का राज है राम का आदर्श है और वो चला उत्तर रामायन में राम के बाद उनके परिवार को लेकर विस्तार से वरणन मिलता है कहते हैं भरत अपने मामा युद्धिजीत के बहुत करीबी थे युद्धिजीत कैके प्रदेश के राजा थे वर्तमान परिपेक्ष में कैके प्रदेश अफगानिस्तान के आसपास का इलाका माना जा सकता है मामा युद्धिजीत ने गंधर्व के खिलाफ युद्ध के लिए कौशल प्रदेश से राजा राम से मदद मांगी श्री राम के आदेश पर भरत अपने दोनों बेटों तक्ष और पुशकल के साथ कैकै प्रदेश कै गंधर्व को हराने के बाद भरत ने यहाँ पर अपने बड़े बेटे तक्ष के नाम पर तक्ष शिला राज्य की स्थापना की साथ ही छोटे बेटे पुशकल के नाम पर पुशकलावत राज्य की स्थापना की पांच साल तक दोनों को शासन सत्ता की बारी किया सिखाने के बाद भरत वापस अयुध्या लोटाए श्री राम चाहते थी कि चारों दिशा में उनके अपनों की सत्ता पर पकड़ू लिहाजा भरत के कहने पर पूर्वोत्तर के राज्य करूपत को राम ने कौशल प्रदेश के अधीन कर लिया लक्षमण के दोनों बेटों अंगद और चंद्रकेतू के नाम पर अंगदिये और चंद्रकांता नगरों को बसाया गया एक साल तक लक्षमण यहां रहकर वापस अयुध्या लोटाए इसी तरह से शत्रुग्ण ने लवनासूर का वद करके यमुना के किनारे दो भव्य नगरों विदिशा और मतुरापूरी का निर्मान किया पुत्र सुबाहू को मतुरापूरी और शत्रुगाती को विदिशा का राजपाट सौप कर वो भी वापस अयुध्या लोट गया लवनासूर को मारने के बाद उन्होंने पहले ही शत्रुगान को परिवार्स के साथ बेह दिया था और कहा था कि वहाँ दो कैपिटल सिटीज रिवेल्प करना मतुरा और विदिशा मतुरा यूपी में है विदिशा मत्यप्रदेश में है और वहाँ अपने राजपूत्रों को राजपाज करने में ट्रेनिंग दे दे एसा वरणन मिलता है कि श्रीराम ने कौशल राज़े क को दो हिस्सों में बांट दिया अपने बेटों लव और कुश को सौप कर स्वयम बैकुंठ धाम जाने की तैयारियां शुरू कर दे एक शिवाकू वंच के 64 राजा राम ने अपने जीवन काल में जो प्रतिमान स्थापित किये उसकी वज़े से वो मर्यादा पुरुशोत् श्री राम और उनके भाईयों की अंतिम यात्रा को लेकर कोई स्पष्ट जानकारी नहीं है लेकिन इससे जुड़ी कहानियां सामने आती है कहते हैं पतित पावनी सर्यू के इसी घाट पर श्री राम के अंतिम दर्शन हुए थे भागवान राम अपने सब परिवारों के अजुड्या बासियों के साथ सर्वी राम अनुबरता और सभी के साथ वो उस परमधाम के गये उस घाट गत्वानिवर्दन तेता धाम पर महमा जहां जाने के बाद जीवात्मा इस संसार में नहीं आता श्री राम की कहानी भारत वर्ष के एकी करण में सबसे बड़े कारत के रूप में उभर कराती देखा जाए तो श्री राम ने उस दौर में सोशल इंजिनेरिंग के जरिये एक मजबूत राज्य की नीव डाली जहां कोल जन जाती के गुह निशात को प्रेम और सम्मान देकर गले लगाया वही भील जाती की दलिच शवरी के जूठे बेर खाकर और स्प्रिश्यता के विरुध एक प्रबल संदेश दिया आप भारत के किसी भी कोने में चले जाएं कोई भी धर्म का हो कोई भी जाती का हो कोई भी भाषा बात करने वाला हो आप किसी से भी पूछे कि देश को सबसे अच्छा चलाने का तरीका क्या है सब कहेंगे रामराजे आज तक वो छवी हमारे दिल में है तो इस सोचने के जरूए है कि रामराज का मतलब क्या है वो हमारे दिल में अभी तक जिन्दा क्योए है और जितना ज़ादा हम सोचेंगे उतना हम इंस्पार होगे वतना हम अपने आज की द शा को स자र सकें जहां तक पारंपरिकमत है, तो वालमी की रामयन को तो वेद ही समझा जाता है अगस्त्य समिता में कहा गया है कि वेद वेद्धे परे पुम्सी जाते दशरत आत्मजे वेदह प्राचे इतसादासी साक्षाद रामायन आत्पना तस्माद रामायनम देवी वेद एवन सम्षया यह एतियासिक पुरुष्ट है उनकी एतियासिक्ता उनके वजशत वालों की उससे परदा लगती है और यही महाभारत के बारे में है तो यह कहना कि वो एतियासिक पुरुष्ट नहीं थे यह नियाय संगत नहीं वेज्ञानिक प्रमाणू ने सिद्ध किया है कि भारत में संस्कृती पिछले 10,000 सालों से विक्सित हो रही रामायन में वरनित 7,000 वर्ष पुरानी ये एतिहासिक घटनाए हमारी उसी सम्रिद्ध सांस्कृतिक विरासत का प्राचीन तम नमूना है जो आज तक भारत में निरंतर विक्सित हो दिया रही लगातार वैग्यानिक शोध ने अंग्रेजों के दौर की उस थियोरी को पूरी तरह नकार दिया है जहां भारत में संभ्यता के विकास को पश्चिम से आरियों के आने से जोड़ा गया है हर एक प्रमार भारतिय संभ्यता के इतिहास पर मुहर लगाता है श्री राम के पद्जिन्नों पर चलते हुए हमने इतिहास के कई प्रमाण आपके सामने रखे हैं आज के लिए इतना ही लेकिन जब अगले एपिसोड में आपसे फिर भेट होगी तो हम ईश्वर के किसी और रूप के साक्षे आपके साथ तलाशेंगे कर दो हम ईश्वर के साथ तलाशेंगे